अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, हम आगे फिर से एक नए व्लॉग के साथ। इस वक्त मैं हूँ जंगल के बीच में और मैं यहाँ पे अभी दस मिनट राइड करने वाला हूँ। और जंगल जो है काफ़ी घना जंगल है और इसी जंगल में जब भी कभी मूड ऑफ होता है तो बस मूड ऑन करने के लिए ये जंगल में आप आ जाए, बाइक चलाएं और मूड मूड ऑन कर लें। तो फ़िलहाल मैं अभी यहाँ से ड्राइव चालू किया हूँ। अभी फ़िलहाल मैं कम से कम चार किलोमीटर या पाँच किलोमीटर ड्राइव करने वाला हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दो पल की ज़िंदगी है, इस ज़िंदगी को जिस तरीके से आप जीना चाहेंगे जी सकते हैं और ये जीने का तरीका आपको ख़ुद को ढूंढना है। मैं अपनी लाइफ जो है ना बहुत ही अच्छे तरीके से गुजारने की कोशिश करता हूँ, लेकिन ये दुनिया है, इस दुनिया में आजमाइश बहुत है, परेशानियाँ बहुत है, मुसीबतें आती है, घर का टेंशन, सब कुछ टेंशन रहता है। लेकिन इन टेंशन के बीच में कभी-कभी अपने दिमाग को फ़्रेश कर लिया करें। और फ़्रेश करने का तरीका क्या है भाई? यही है कि गाड़ी लो, निकल लो, सौ रुपये का पेट्रोल डालो और जंगल के बीचों बीच में आप राइड करो, मस्त हवा खाओ और ज़िंदगी का मज़ा लो। सारी टेंशन आपकी ख़त्म हो जाती है इन चंद मिनटों के अंदर। मैं जब भी सोलो ड्राइव करता हूँ तो मन ही मन में कुछ गाता रहता हूँ, मज़ा आता है। और बस यही दुआ करता हूँ कि यार जो ज़िंदगी, जो पल मेरे गुज़र रहे हैं, मैं इन पल को कैमरे के अंदर कैप्चर रखूँ और जब मैं बड़ा हो जाऊँगा, बड़ा तो हूँ फ़िलहाल, जब मैं बुढ़ा हो जाऊँगा मेरे बाल बच्चे भी मेरा देखेंगे वीडियो की <laughs> हमारे अब्बू ने भी बहुत कुछ कलाकारी की है। <laughs> फ़िलहाल मैं तो अभी भाई एंजॉय कर रहा हूँ। आप अपनी लाइफ को किस तरीके से एंजॉय करते हैं, मेरी तरह एंजॉय करते हैं कि नहीं, आप कमेंट्स में ज़रूर बताना। देखो दोस्तों, एंजॉय करना और वक्त निकालना ये भी एक कला होती है, एक टैलेंट होता है। मैं भी कोई बड़े घर का लड़का नहीं हूँ, पैसे वालों जैसा नहीं हूँ। मेरी बाइक आप देख सकते हैं कि मेरी बाइक कैसी है। फ़िलहाल मैं इस बाइक से ही खुश हूँ और ऊपर वाला अगर चाहा तो मैं अच्छी बाइक लूँगा, नहीं तो मैं इसी बाइक पे ज़िंदगी गुजारूँगा। ऐसा कोई नहीं है। मैं अपने आप को कभी ऐसा नहीं सोचता हूँ कि भाई मैं इस बाइक को चला रहा हूँ, मुझे शर्म वाली फ़ील महसूस हो रही है, आ, अच्छा नहीं लग रहा है, मैं ऐसे ऐसा क्यों हूँ, ऐसा नहीं सोचता हूँ मैं। भाई जो ऊपर वाले ने दिया मेरे को उस पर मैं खुश हूँ, बस अल्हम्दुलिल्लाह। ये सबसे बड़ी बात है कि ऊपर वाला जो देता है ना उस पर आपको खुश होना रहता है। अभी देखो मेरे को ये बाइक तो नसीब हुई है, किसी किसी को तो अभी तक बाइक भी नसीब नहीं हुई है, किसी किसी को तो साइकिल भी नसीब नहीं है, किसी किसी को तो पैर भी नहीं है। अल्लाह ने अपने को जो दिया है अल्हम्दुलिल्लाह यार, बहुत। ज़िंदगी दो पल की है और दो लम्हों के लिए आप आए हो दुनिया पे। ये दुनिया मुसाफिर खाना है और मुसाफिर वाली ज़िंदगी गुजारो। मैं तो अपनी ज़िंदगी को ना हर वक्त सोचता हूँ कि ट्रैवल्स में गुजारूँ। क्यों? क्योंकि मुझे पूरी दुनिया देखना है। लेकिन दुनिया देखने के लिए भाई हाथ में पैसे होने भी ज़रूरी है। <laughs> पैसे की कमी है, बस ऊपर वाला अगर दे दे मेरे को छप्पड़ फाड़ के तो पूरी दुनिया घूमूंगा मैं, कहाँ ना कहाँ जाऊँ। सबसे पहले तो भाई मैंने सोचा है कि पूरी इंडिया घूमूँ, इंडिया घूमने के बाद फिर मैं फ़ॉरेन कंट्री जाऊँ। जो जो अल्लाह की नियामतें हैं, जो ऊपर वाले ने दुनिया बनाया है, दुनिया सजाया है। अगर आप गौर करें कि अगर दुनिया को खुदा ने इतना खूबसूरत बनाया है तो जन्नत को कितना खूबसूरत बनाया होगा, वो मेरे दिमाग से बाहर है। जन्नत का मतलब हो गया स्वर्ग, जो हमारे हिंदी भाषा में स्वर्ग कहा जाता है और उर्दू भाषा में उसे जन्नत कहा जाता है। फ़िलहाल दोस्तों मैं कम से कम पाँच किलोमीटर की riding कर चुका हूँ। इस वक्त जंगल जो है आप देख सकते हैं सामने ख़त्म होने वाला है और जंगल का व्यू भी आपको मैंने दिखा दिया। मस्त लगा सोलो राइड करने। कभी आप भी अपनी लाइफ में इस तरीके से सोलो राइड करें, चाहे वो कोई सी भी बाइक हो, एंजॉय ज़रूर करें अपनी लाइफ में। मैं अपने लाइफ को इसी तरीके से गुजार रहा हूँ, आप भी अपनी लाइफ को गुजारें, खुश रहें। और नए आए हो तो वीडियो को लाइक करें। फिर इसी तरह हम ब्लॉग लेकर आएंगे, आपके साथ बहुत कुछ बातें करेंगे। फ़िलहाल मैं तो सोलो ड्राइव कर रहा था, लेकिन आप लोग मेरे साथ हैं पीछे। फ़िलहाल मैं अभी अकेला चला रहा हूँ, लेकिन मेरी वीडियोस आप देखेंगे, बहुत सारे लोग देखेंगे। और जब आप देखेंगे तब मैं अकेला तो नहीं देखूँगा, तब पूरे लोग मेरे साथ रहेंगे।
मिलते हैं इंशाल्लाह फिर एक नए व्लॉग के साथ। अपना ख्याल रखें। अस्सलाम वालेकुम।